18 जून 2024। सारे PYQs हम कर चुके हैं ऑलरेडी उपनिषदों के यूनिट थ्री के, बस केवल 18 जून 2024 वाले हमें बाद में करने थे, ठीक है। ये एग्जाम अपने को पता है कि कैंसिल हो गया, इसका रिजल्ट कभी जीवन में नहीं आएगा, ठीक है, कोई आंसर की नहीं आएगी, तो इसमें हम कर रहे हैं। क्वेश्चन आपके सामने है, योग कुंडली उपनिषद के अनुसार प्राण पर नियंत्रण करने के लिए कौन से योगाभ्यास है, यह पूछा गया है। प्राण पर नियंत्रण करने के लिए कौन से योगाभ्यास है, यह पूछा गया। तो यहां पर आपको देखो, इसमें कमल जोशी जी सारी दिमाग में घूमना चाहिए कि योग कुंडली उपनिषद के अंदर की क्या क्या बातें वो सारी दिमाग में आ जानी चाहिए, ठीक है, ए टू जेड ध्यान दीजिएगा। प्रश्न का उत्तर तो सिंपल है हमारे, देखो अब आपको तैयारी का मतलब है, हमें ना तैयारी से मतलब है, एग्जाम क्वेश्चन बिल्कुल इजी है, जब आपने पढ़ लिया ना एक बार हल्का से तो ठीक है, दिमाग में अपने सारी चीजें आनी चाहिए। पहली बात, योग कुंडली उपनिषद वेद कैसे, कृष्ण यजुर्वेद, ठीक है, कोई डाउट नहीं है, ओके। अगली बात, वेद कृष्ण यजुर्वेद हो गया, इसमें अध्याय तीन, पहले अध्याय में मिताहार आसन आदि का वर्णन है, सारे चार प्राणायाम आदि चर्चा आ जाती है। दूसरे में खेचरी का विस्तार से वर्णन है। तीसरे में जो है परमात्मा आदि के वर्णन किया गया, मतलब परमात्मा आदि का जो कैसे मिलन होगा, ठीक है, खेचरी मिलन आदि, सदगुरु की ब्रह्म प्राप्ति आदि, इनके उपायों का वर्णन है। इसमें श्लोक कितने हैं, तीन अध्याय हैं के कुंडली उपनिषद में, ठीक है। श्लोकों की संख्या, श्लोकों की संख्या कितनी होगी टोटल श्लोक कुंडली उपनिषद में 171 इतने श्लोक होंगे, ठीक है। तीन अध्याय 8, 7, 4, 9 और 35, ये इस प्रकार से सेंस चलती होती है इनके अध्यायों की, ठीक है। अब योग कुंडली उपनिषद का विषय वस्तु कहा चित्त, हेतु द्वयम तो चित्तस्य, ठीक है, दो कहते हेतु है चित्त के, वासना च समीरण, वासना और समीर, वासना और समीर। समीर बोला इन्होंने प्राण को, वायु को, वासना बोला मन की चंचलता आदि को। चित्त के कहते दो ही कारण है, उन दोनों को नियंत्रण करना है, कहते हैं इनका एक ही उपाय है, कहते हैं एक को खत्म कर लो दूसरा खत्म हो जाएगा, दूसरा खत्म कर लो पहला खत्म हो जाएगा, और परिणाम स्वरूप मोक्ष की प्राप्ति होगी, मतलब चित्त का स्वरूप खत्म हो जाएगा, ऐसा कहते हैं समीर। वायु की बात आई, अब इसी में आगे चलते चलते कहते हैं कि प्राण पर विजय करो, और प्राण पर विजय हेतु कहते दो चीजें हैं, प्राण विजय हेतु दो चीजें, ठीक है, तीन चीजें, ठीक है, ओके। क्या क्या कहते हैं, मिताहार, आसन और शक्ति चालन, ये तीन चीजें हैं, ठीक है, मिताहार, आसन और शक्ति चालन। मिताहार की बात करें तो वही हठप्रदीपिका वाला सुस्निग्ध मधुरहार चतुर्थांश विवर्जित। आसन की बात करें तो इन्होंने योग कुंडली है तो कैसे कमल नहीं आएगा इनके पास में, इनके पास में क्या होगा, कैसे कमल, पद्मासन होंगे, ये पद्मासन कैसे कमल नहीं करेंगे यूज, यानी कि अब वज्रासन, सिद्धासन का नाम बदलेंगे, वो है वज्रासन, वज्रासन। दूसरा एक कमल कहते हैं और सिद्धासन कहते हैं, वो कौन है, वो चूड़ामणि उपनिषद है, दो उपनिषद कहने वाले। शक्ति चालन में ये भेद करेंगे, कहते हैं शक्ति चालन में आप दो चीज कर सकते हैं, एक प्राण रोध करिए, प्राण रोध, और एक सरस्वती चालन कीजिए। सरस्वती चालन में कपड़ा बताया गया था, कपड़ा कपड़ा कितना बताया गया था? बारह और चार अंगुल बताया गया था। सरस्वती को प्राचीन समय में अरुंधति कहते थे, अरुंधति, रेणुका महतो मैम। सरस्वती को यानी प्राचीन समय में, यानी कुंडली को प्राचीन समय में या सरस्वती को प्राचीन समय में अरुंधति कहते थे। कहां तक पहुंचाना सरस्वती चालन में? स्व स्थान से। सरस्वती चालन में कुंडली या शक्ति जो है स्व स्थान से कहां पहुंचाना है, ये आपका एक ए एंड आर का क्वेश्चन था। स्व स्थान से कहां पर पहुंचाना है, श्लोक में मेंशन था ये बात कि अपने स्थान से उसको भ्रूर मध्य, भ्रू मध्य तक पहुंचाना है, जहां पर भी है उसको भ्रू मध्य तक लेकर के जाना है, मूर्धा नहीं था। यही आपका क्वेश्चन है संगीता साहू मैम, यही सम, यही प्रश्न है, ठीक है। स्वस्थानाद भ्रुवोर मध्य शक्ति चालन उच्यते, उसको शक्ति चालन कहा गया था इन्होंने, ठीक है। स्वस्थान से अगर आप उठा देंगे तब इसको शक्ति चालन का वर्ड दिया गया था, कहते हैं ये शक्ति चालन है, ठीक है, ओके। इसके बाद में बारह और चार कह दिया था, ईड़ा पिंगला दोनों से श्वास चलाना है आपको पद्मासन में स्थित होकर के, या बद पद्मासन, डॉक्टर गोगा सर, दो चीज आई थी, पद्मासन बद पद्मासन, हम दोनों याद रख लेंगे, एज पर क्वेश्चन हम घुमा देंगे क्योंकि दोनों शब्द यूज किए गए हैं, ठीक है, ओके। इसके लाभ बताए गए थे, कहते हैं सारे प्रकार के रोगों को नाश कर देती है वैसे तो, ठीक है, सभी प्रकार के रोगों को मुक्ति करती है, और नाम दिए गए थे मेनली, ठीक है, मेनली गुलम, जलोदर, पलीहा, ठीक है, ये चाहे अन्य तुंद मध्यगा, तुंद, तुंद रोग बोल देगा एग्जामिनर, तुंद मध्यगा बोले तो तुंद बोलते हैं पेट को, मध्य बोले तो पेट के अंदर के, पेट के रोग, ठीक है। एग्जामिनर आपको फंसाने के लिए तुंद मध्य का एज इट इज श्लोक का शब्द यूज कर देगा कि ये है या नहीं है, ऐसा, ठीक है, ऐसा कह देगा। ये रोग आपके मिटते हैं। कितने टाइम तक चलाने की बात की गई थी और किसके सहायता था? अंगूठे और तर्जनी, अंगूठा और तर्जनी की सहायता की जरूरत थी, अंगूठा और तर्जनी, उसकी सहायता से सभी रोग दूर होते थे। बारह और चार अंगुल का कपड़ा बताया गया था। डन। प्राण रोध के लिए फिर आगे बताया गया, शक्ति चालन के दो थे, एक सरस्वती चालन हो गया, सरस्वती, एक था प्राण रोध। प्राण रोध के उपाय में चार उपाय बताए गए थे, चार सीक्वेंस, सूर्य वेदनम, उज्जाई, शीतली। जब कहीं पर कोई दो में से एक ही कुंभक आएगा तो दुए वाला शय आएगा, दुए वाला शय, शीतली, ठीक है। सूर्य वेदनम, उज्जाई, शीतली और भस्त्रिका। भस्त्रिका विशेष रूप से करने योग्य, बाकी सारे लाभ लगभग हठप्रदीपिका की कॉपी ही है। सूर्य वेदी में स्पेशल कहा गया, कहते हैं चार प्रकार के वात दोष, वात दोष चार प्रकार के, ये मेंशन किया गया, ठीक है। चारों कुंभकों को कितनी बार करना है प्रतिदिन? दस दस बार करना है सर। दस दस बार से याद आया कि दस, अगली बार पंद्रह बार, फिर अगली बार बीस बार, हर दिन पांच की वृद्धि करनी है, प्लस फाइव करना है, ठीक है। चारों कुंभकों में प्लस फाइव करना था, यह शब्द मिला। इनको कि, कितने बंदों के साथ करने का कॉन्सेप्ट था? तीन बंदों के साथ, बंद त्रय, तीन बंद कौन कौन से? मूल बंद, उड्डान बंद और जालंधर बंद, उनके साथ करने का कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अब इसमें विघ्न आते हैं सर, बिल्कुल आते हैं, डेफिनेटली आते हैं। विघ्न कौन कौन से होते हैं योगाभ्यास करते समय, ये आपका प्रश्न आजकल ज्यादा चर्चा में है, ठीक है। कितने विघ्न थे? दस दस बार करने तो दस ही विघ्न बताए गए थे।
ओके, कौन कौन से? योगाभ्यास में रोग, योग में रोग हो गया मुझे, ठीक है, इसलिए मैं अभ्यास नहीं करूंगा, ऐसा सोच लेना। संशय, ठीक है, महर्षि Patanjali वाले संशय, प्रमाद आलस्य, प्रमाद आलस्य, ठीक है, निद्रा लिया है यहां पर, निद्रा और वीरति कहा, वीरति श्लोक में वीरति, अविरति नहीं वीरति कहा, भ्रांति, विषय आसक्ति के रूप में, ठीक है। आठवां, नौवां जो था अनाख्य, अनाख्य, दसवां था अलब्धि, अलब्धि। ऐसे यहां पर दस आपके विघ्न आ गए थे, ये आपको जानना है, ठीक है। मन को कहते त्याग करना था, कैसे करना था? मनसा मन एव आलो आलोक्य, मन से मन का अवलोकन, मन का अवलोकन करते हुए उसकी गतिविधियों का त्याग करना था, एक्टिविटीज को त्याग करना था, वही क्या था? परम पद था। परम पद की उत्पत्ति ऐसे बताई गई थी, का रिप्रेजेंटेशन किया गया था कि मन से मन का अवलोकन करते हुए कहते उसका त्याग करना परम पद बताया गया था, ठीक है, ऐसे था इसमें सेंस। ये प्रश्न का उत्तर हमारा सिंपल सा था शुरुआत से लेकर के अब तक का, मिताहार, आसन और शक्तिचारिणी, ये इतनी सारी बातें आपके दिमाग में तो डेफिनेटली आपका उत्तर ठीक ही होगा, इसमें कोई गड़बड़ हो ही नहीं सकती, ठीक है। कोई भी किसी तरीके का क्वेश्चन आए रेणुका महत्व में मोस्टली हम कर देंगे। फिर भी मैंने कहा है कि उपनिषद का एक्चुअल में आपको पीडीएफ या एक्चुअल रूप जो है पढ़ना है बुक से या कहीं से भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग राज उपनिषद में बात कर ली, योगराज में, योगराज उपनिषद तो चर्चा करेंगे योगराज उपनिषद में पहले तो कि योगराज उपनिषद में क्या क्या कैसे कैसे है, ठीक है, ये हमारी चर्चा रहेगी, कौन सी चीज कहां पर है योगराज उपनिषद में। योगराज में वेद, सर कोई वेद का मेंशन नहीं है, नो, ठीक है, वेद से जुड़ा नहीं गया, कुछ पता नहीं। तो क्या है? राज इक्कीस मंत्र हैं, इसके आसपास सब बारह हैं, किसमें है? मांडुक्य सबसे छोटा, इसके साथ में अठारह है ईशावास्य, ठीक है। योगराज का कॉन्सेप्ट में क्या क्या चर्चा है योगराज में? चार योग और अंग, चार ही योग है, चार ही अंग है, मंत्र, लय, सीक्वेंस, राज, हठ, ओके, ऐसा ही था एक श्लोक में जब पिरोया गया। अंगों की बात करें, <clears throat> गोगावट सर, अंग, चार अंग, अंगों की बात करते हैं तो अंग कौन कौन से थे योगराज उपनिषद में? अष्टांग के दो दो या यम षडांग के पहले दो अंतिम दो, ठीक है। आसन, प्राण संरोध यानी प्राणायाम, ठीक है, ध्यान और समाधि, ये चार अंग बताए गए थे, ओके, ठीक है। अब किसने किसको सिद्ध किया? मंत्र योग को किसने सिद्ध किया?
मंत्र योग को सिद्ध करने वाले कौन थे? वत्सराज, ठीक है। लय योग को सिद्ध करने वाले कृष्ण द्वैपायन, जिनको व्यास नाम से हम अन्यत्र अन्य जगहों पर जानते हैं, ठीक है। कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास जी नाम से जानते हैं। राजहठ के बारे में कोई चर्चा नहीं थी। नौ, सारे नौ चक्रों के बात आई थी। नौ चक्रों में सबसे पहले नीचे वाला चक्र काउंट करेंगे, ब्रह्म चक्र नीचे होता है जिसको आधार के रूप में हम जानते हैं, ठीक है। दूसरा स्वाधिष्ठान, तीसरा मणिपुर, चौथा अनाहत हृदय, पांचवा विशुद्धि, छठा आज्ञा चक्र होता है नॉर्मली, बट यहां पर कहां चले गए? तालुका, ठीक है। और सातवां यहां पर नोट करिएगा सोमाली सैन मैम, गलती मत करिएगा, सातवां कौन सा है? भ्रूमध्य। आठवां निर्वाण, निर्वाण का ही दूसरा नाम ब्रह्म रंध्र। नौवां आकाश चक्र, ठीक है, ओके। अब इनकी खासियत देखते हैं, स्वाधिष्ठान, ब्रह्म चक्र आदि, ठीक है। यहां पर तीन आवृत्तियों से तीन आवृत्तियों से युक्त शक्ति बताई गई थी। स्वाधिष्ठान मणिपुर में पांच आवृत्ति से युक्त शक्ति बताई थी। अनाहत में कौन सी कला? हंस कला होती है, ऐसे हृदय हंस कला, ठीक है। विशुद्धि कंठ में, यानी कि कंठ बोलते हैं इसको एक्चुअल में, ठीक है, कंठ चक्कर, कंठ में कहते हैं दाएं बाएं, दाएं में सूर्य, बाएं में ईड़ा, ठीक है, यानी चंद्र बताते हैं, और मध्य में सुषुम्ना, इसी में कही गई थी ये बात, ठीक है। हमने बात कर ली थी कि हर जगह होती है वैसे तो, बट मेंशन बुक में कहां की गई उस वो मैटर करता है आपका। तो पांचवा ये क्वेश्चन अपना बन गया सर, ठीक है, यानी पांचवा चक्कर है जिसका ऑप्शन नंबर तीन हो जाए कंठ, वहां पर बताया गया था। आगे बात करें, भ्रू मध्य में कहा गया था ज्योति का, ज्योति ध्यान, उसके ऊपर धुआंकार धूम उठेगा, धूम का ध्यान आपको यहां करना था, निर्वाण में आपको धूम का ध्यान करना था, यही था। आकाश चक्कर में कितने दल वाला कमल था? आकाश चक्कर में सोलह दल वाले कमल की बात की, आकाश चक्कर में सोलह दल वाला कमल। हृदय में जो कमल था, आठ दल है एसएसपी के अकॉर्डिंग, यहां पर नहीं मेंशन किया गया था। उस दल का मुंह किधर था हृदय में? हृदय में यहां पर दल का मुंह बताया गया था, किसी दिशा में मुख है, ठीक है, वो कहां बताया गया था सर? डाउन साइड में, अधोमुखी, ठीक है। व्योम चक्र आकाश के अंदर बताया गया था, सोलह दल वाला व्योम चक्र आकाश में, ओके डन।
क्लियर। आगे तो ये तीन शब्द पीठ बताए गए थे, चार पीठ। सबसे नीचे काम पीठ बताया गया था, ऊपर कौन सा पीठ बताया था? काम पीठ से ऊपर, काम पीठ से ऊपर क्या बताया गया था? नेक्स्ट <clears throat> उड्डान, पेट की साइड है देखो उड्डान पीठ आएगा, उड्डान पीठ लास्ट ऊपर वाले दो में था। आकाश चक्कर कहां था? पूर्णगिरी, पूर्णगिरी पीठ, पूर्णगिरी पीठ के नीचे जालंधर, निर्वाण में जालंधर पीठ बताया गया था, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर तो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर तीन ही हो जाएगा। क्लियर है? ये चक्कर नौ के नौ हो गए, तीसरा नंबर उत्तर हो जाएगा। एक साथ में दसम द्वार, दसवां द्वार, दसम द्वार या राजदंत, ठीक है, घंटी का स्थान, घंटी का स्थान, ये किस शब्द से संबंधित थे? ये सारे के सारे कहां से संबंधित थे? तालु से। बहुत बढ़िया, तालु चक्कर से। तालु चक्कर का नंबर कौन सा था? सिक्स्थ नंबर पर, छठा, छठा, ठीक है। नॉर्मली आज्ञा चक्कर होता है, बट यहां पर एसएसपी में तालु का चक्कर सिक्स्थ नंबर पर आ जाता होता है, ठीक है, ओके। जगत का आकर्षण बताया गया था, जगत आकर्षण, जगत का आकर्षण होता है किस चक्र में होता है? ध्यान करने से जगत आकर्षण भवती स्वाधिष्ठान, ठीक है, दूसरा चक्र होता है, नीचे से काउंट करते हैं, दूसरा चक्र, ओके डन। पीठ हो गया, सारी बेसिक बातें होंगी। फिर तीन शक्तियों पर बातें की थी इन्होंने, तीन शक्तियों पर, अधः शक्ति, ऊर्ध्व शक्ति, ठीक है, और मध्य शक्ति। अधः शक्ति का कहा निकुंचन, निकुंज। मध्य शक्ति को क्या कहा गया? प्रबोधन। ऊर्ध्व शक्ति के बारे में क्या कहा गया? निपात, निपात वर्ड यूज हुआ, ठीक है, निपात वर्ड। ये ऐसे तीन शब्द आए, क्लियर। इस प्रश्न का उत्तर हुआ ऑप्शन नंबर तीन अपना राइट हो जाएगा। आगे चले, नेक्स्ट, योग तत्व उपनिषद के अनुसार, योग तत्व उपनिषद में वैसे तो देखो कोई मुद्राएं आदि आती नहीं है ना, आते हुए चर्चा कर देते हैं ये योग में। क्या है वेद में, योग तत्व उपनिषद में कितने मंत्र है? पहला मंत्र कितने हैं? संगीता साहू में मंत्र याद है क्या? मंत्र योग तत्व कृष्ण यजुर्वेद से है। रश्मि माते मैम क्या गड़बड़ कर रहे हैं आप? 121 कहां पर है मंत्र रश्मि माते में? इसका मतलब आपको 121 भी नहीं पता, ठीक है। चूड़ामणि उपनिषद याद है? चूड़ामणि 121 है, 121, 21 दूनी 42, ठीक है। योग तत्व में ठीक है, ऐसा कंफ्यूजन मत होना, ओके ठीक है, ओके डन। तो कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित हो गया, 142 मंत्र हो गए योग तत्व उपनिषद में, 121 होते चूड़ामणि में। अभी हमने योग राज किया उसमें 21 मंत्र थे, 21 मंत्र, ठीक है, डन। तो आगे इसी सीक्वेंस में अगर हम बात करते हैं तो वैसे तो देखो पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है क्वेश्चन में, कुंजल क्रिया देखो पूरे ग्रंथ में है ही नहीं कहीं, शीर्षासन का कोई वर्णन नहीं है, ठीक है, योग मुद्रा आसन के रूप में होता है उसका कोई हिसाब किताब नहीं है, यानी कि जो दिया वही, और इसमें एक ही चीज का लाभ बताया गया, बाकियों का लाभ भी नहीं है किसी चीज का, लाभ इसी चीज का, और ये लाभ हर जगह अपने को मिलता है, हर जगह। कभी कभी क्वेश्चन ऐसा होता है अगर आपने कहीं एक जगह पढ़ रखा है तो वो लगभग हर जगह सेम ही उत्तर होता है उसका, ठीक है। झुर्रियां आदि जो होता है, बाल सफेद आदि होने से जठराग्नि वृद्धि के लिए हमेशा ही हर ग्रंथ में विपरीत करनी ही मिलेगा, कहीं वो कुछ मिल ही नहीं सकता, ठीक है। उत्तर तो अपना हो गया ऑप्शन नंबर 1। इसमें योग कितने थे? 4, मंत्र, लय, हठ, रास। मंत्र के बारे में बताया, मातृका युक्त मंत्रों का 12 वर्ष तक अल्प बुद्धि वाले, अल्प बुद्धि वाले साधकों के लिए। लय योग में कहा लय चित्त का होता है और करोड़ों प्रकार का है लय, ठीक है। परमात्मा तत्व में उठते बैठते, उठते बैठते, शयन करते आदि हमेशा ही कहते ध्यान रखना, ठीक है, परमात्मा में। इसी को एक दर्शन ने नियम कहा, वो नियम कौन सा कहता है, वो उपनिषद ने नियम कहा, कौन सा उपनिषद था वो जिसने इनको नियम बोला इस चीज को? रश्मि माते मैम, नियम किसको बोला था इन्होंने? त्रिशिखी में ऐसी ही सेंस में नियम के व्याख्या की थी, परतत्वी अनुरोक्ति नियम को बोला गया था। हठ योग में अष्टांग योग आया, 8 अंगों वाला योग, ठीक है, यम से लेकर के समाधि तक में। यहां पर यम में श्रेष्ठ यमी आहार यानी लघु आहार बात की गई, नोट मिताहार, लघु आहार जिसका मतलब मिताहार से ही है, ठीक है। नियम में अहिंसा पर चर्चा हुई, अहिंसा, ठीक है। आगे नेक्स्ट जो है ध्यान पर भी यहां चर्चा हुई, ध्यान की परिभाषा बताओ। हठ योग में अष्टांग योग के अंतर्गत ध्यान के बारे में क्या कहा था, किसका चिंतन करना, विष्णु का, ब्रह्मा का, रुद्र का, एक्स वाई जेड, किसका चिंतन करना था, ठीक है। हरि का, नारायण का चिंतन किसका करना था, हरि। भ्रू मध्य, कहा भ्रू मध्य में हरि का चिंतन, ठीक है, हरि, हरि चिंतन, ये ध्यान कहा गया था। समाधि समतावस्था, ये कहलाया गया था हठ योग में। राजयोग की अगर हम बात करें, राजयोग में अनेक मुद्राओं आदि की चर्चा करते हुए कंटिन्यू करते हुए राजयोग में कहते हैं उनसे सिद्ध होता है, और जिस दिन राजयोग हो जाए उस दिन इन मुद्राओं की आवश्यकता नहीं रह जाती है, उन उस दिन इन मुद्राओं की कोई आवश्यकता नहीं रहती ऐसा। इसी सेंस में इसमें एक मुद्राओं का वर्गीकरण किया गया सेंस में, इसी सेंस में सीक्वेंस बताई गई थी, महामुद्रा, महाबंध, महावेदश्च खेचरी, महावेद और खेचरी, ये इससे में बताई गई थी ये सारी चीजें, ठीक है, ओके। उसके बाद में खेचरी हो गया, जालंधर उड्यान, जालंधर उड्यान, मूल बंधस तथैव च, मूल बंधस तथैव च, ठीक है। ये करने के बाद में आगे दीर्घ प्रणव संधान, दीर्घ प्रणव संधान, ठीक है, सिद्धांत श्रवणम ब्रह्म, सिद्धांत श्रवणम, सिद्धांत श्रवण, ये बता दिया। इसके बाद में इसी सेंस में आगे चलते कहते कहते वज्रोली च अमरोली और सहजोली त्रिधामता, इनके लिए तीन वर्ड यूज कर दिया, कहते तीन प्रकार से, त्रिधा तीन प्रकार से, ठीक है। इससे कोई ना कोई एग्जामिनर क्या पता लैंग्वेज क्रिएट करे, मतलब तीन ये हैं कहते बाकी के, ठीक है, सबको डिस्कस करते हुए ऐसे बोला इन्होंने, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आगे करिए हम चर्चा। नेक्स्ट, इस प्रश्न का उत्तर हुआ ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, ये सारी चर्चा। अब इसमें एक और बात आती है बीच में, इसी क्रम में चलते चलते धारणाओं की बात आती है, योग तत्वोपनिषद में धारणाओं की बात आती है। धारणाओं में बात करते हैं पांच धारणा। पहली धारणा हमेशा ही कौन सी रहती होती है? पृथ्वी रहती होती है, पृथ्वी, पैसे पृथ्वी, पैसे पहली, जल, अग्नि, वायु, आकाश। पृथ्वी धारणा में कहां ध्यान रहता था? ब्रह्मा। कैसे हैं? चतुर्भुज ब्रह्मा। जल की बात करें नारायण, ठीक है, नारायण वर्ड यूज किया इन्होंने, ब्रह्मा, नारायण, रुद्र, ठीक है, फिर ईश्वर यानी सर्वज्ञ मुख, सर्वतोमुख ईश्वर, ठीक है, ओके, विश्वतोमुख सर्वज्ञ ईश्वर। आगे आकाश में सदाशिव आदि के रूप में बात है, शंकर महादेव, ये शब्द यूज किए गए थे, ठीक है। यहां पर कोई जो है, अगर हम आ, इनकी धारणाओं की मात्र टाइमिंग की बात करें, धारणा टाइमिंग पांच घंटे ही होता है हर धारणा का, कोई ऊपर नीचे नहीं किया गया, ठीक है, कुछ भी ऊपर नीचे इन्होंने नहीं किया, इन्होंने ऊपर नीचे नहीं किया यहां पर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, नाद बिंदु उपनिषद में जो चीजें की गई उन पर चर्चा करें। नाद बिंदु में एक योग, आप उत्तर दीजिए इसका, एक योग तत्व में एक और चीज था, योग तत्व में बाधक आहार तो आगे, खाने योग्य आहार पर चर्चा की थी, खाने योग्य खिचड़ी शब्द यूज किया था हमने, खिचड़ी, खिचड़ी कैसे बनती है? मूंग दाल चाहिए होती है, मूंग दाल, ठीक है, और चावल चाहिए होते हैं, ठीक है, खिचड़ी बन जाती होती है, ठीक है। चावल कौन से? शाली वर्ड यूज किया गया था, शाली, और साथ में गेहूं की रोटी तो हम खाते हैं, गोधूम, गोधूम मतलब गेहूं, ओके, ये शब्दावली यूज की गई। डन है, ओके। शेफाली शर्मा मैम, आगे बात करें नेक्स्ट, नाद बिंदु उपनिषद। नाद बिंदु उपनिषद किस वेद से है? क्वेश्चन का उत्तर ऋग्वेद। कितने मंत्र होंगे? ध्यान से उत्तर दीजिएगा संगीता साहब मैम, 142 नहीं है यहां पर। कितने हैं? बिंदु शब्द दो जगहों पर आता है, नाद बिंदु ध्यान बिंदु। कहां कहां? नाद बिंदु और ध्यान बिंदु, ठीक है, नाद बिंदु ध्यान बिंदु। नाद बिंदु में 56 है, 5 और 6 11, 1, 6 को 6 रखो और बीच में 0, 106 ध्यान बिंदु में है, नाद बिंदु में 56 है, ठीक है, नाद बिंदु में 56 है, ध्यान बिंदु में 106 है, ठीक है, ऐसा याद रख लेंगे। या ध्यान बिंदु याद रहता तो छह माइनस एक पांच करके छह को छह छप्पन नाद बिंदु, बिंदु दो ही उपनिषदों में शब्द है, ठीक है, शब्द। ओके, अब नाद बिंदु में जो है हंस नामक पक्षी पर चर्चा कर दी सारी सारी, हंस बना दिया ओंकार को, ठीक है, कि शैल जितने भी कहते पाप हैं सारे के सारे कहते इसी हंस रूपी ओंकार से कहते दूर हो जाते होते। ध्यान बिंदु ये कहता है, नाद बिंदु भी उसी सेंस में बात करते हुए आगे बढ़ता है, ठीक है, हंस मान करके। 12 मात्राएं हैं, शरीर रूपी ओंकार पर चर्चा कर दी। ओंकार क्या है? हंस का शरीर, ओंकार, ठीक है, ओंकार, इसमें मात्राएं हैं, मात्राएं ए उ मैं, ए उ मैं, मैं के नीचे पूंछ है, अर्ध मात्रा, मैं के नीचे पूंछ हुई तो इसका मतलब क्या हो गया? पूंछ ही बोल दिया इसको। मैं के नीचे हलंत, मतलब हलंत है ये 3, ठीक है। इसकी बात करें ऊ की, तो ऊ से उत्तर आता था, और उत्तर अगर आपका पूर्व की दिशा की तरफ मुंह है तो उत्तर का मतलब बायां होता है, हमेशा बायां हाथ होता है, बायां बोले तो लेफ्ट हैंड होता है, ठीक है। और यहां पर उत्तर पक्ष वर्ड यूज किया, पक्ष बोले तो पंख, ठीक है। ए, एकार की बात करें, एकार, ठीक है, बोले तो ये अब दायां हो जाएगा, दायां बोले तो दक्षिण पंख हो जाएगा, पक्ष, ठीक है, पक्ष या पंख, ठीक। अर्ध मात्रा बोला तो सिर, डन, पूरा एग्जैक्टली क्लियर। आगे आई गुणों पर, सत्रहतम गुण, सत्व की बात करें सह से शरीर होता है, दो पैर होते हैं, रजतम को पैरों में काउंट कर दिया, रजतम पैर, ठीक है। द से धर्म, ठीक है, द, द की सेंस में आता है, द से दायां चक्षु, ठीक है। अधर्म कौन सा सर? उल्टा चक्षु, उल्टा बायां चक्षु, ठीक है, ऐसा हो जाएगा, डन। आगे बात करें इसी सेंस में, और सारे लोग बताए थे, भू, भुव, स्वह, मह, जन, तप, सत्यम, तप सत्यम, ठीक है। लोग गिनेंगे, पैरों से काउंट शुरू हो जाएंगे नीचे से, तो सारी सीक्वेंस बन जाएगी अपनी, सारी सीक्वेंस पैरों से। भू में पैर आ सकते हैं, आगे कमर आनी चाहिए यानी कटी, कमर को कटी बोलते हैं। फिर आगे नाभि, पैर, पैर के बाद में घुटना, पैर के बाद में घुटना, फिर कटी, स्वयं में कटी, और मह में नाभि।
ठीक है। जन है आगे हृदय, ठीक है, और कंठ में तप, और सत्य जो है भ्रू ललाट मध्य, भ्रू और ललाट के बीच, ठीक है। ये हो गया ओंकार। ये सारा देखो नाद बिंदु पूरा का पूरा कवर हो रहा है हमारा, नहीं अपने को पूरे उपनिषद कवर कर रहे हैं इनडायरेक्टली। एक होता है हम डायरेक्ट पढ़ते हैं, एक अब हम क्वेश्चन के माध्यम से सारा ही उपनिषद पढ़ रहे हैं, कुछ छोड़ नहीं रहे बीच में, सारी चीज को लेके आ रहे हैं। फिर नाद बिंदु में कहा कि ये चार मात्राएं जो ना ए उ मैं, इनको अलग दृष्टिकोण से मानते हैं आप, ए उ मैं और अर्ध मात्रा। कैसे करते हैं, कहते हैं ए को आप अग्नि कहते होते हैं, अग्नि आग्नेय, उ को वायव्य बोलते थे वायु, मैं को भानुमंडल बोलते हैं, भानुमंडल, मैं से मंडल, भानुमंडल यानी सूर्य या आदित्य बोलते हैं। अर्ध मात्रा को वारुणी शब्द दिया गया, वारुणी। ये चार मात्राएं हैं और ये चार मात्राएं काल है ना, काल श्लोक में यूज हुआ था काल, बट वैसे कला भी यूज करते हैं, कला, ठीक है। तीन, कितनी? तीन। काल तीन के प्रभाव से कहते हैं द्वादश प्रकार से हो जाती है, बारह प्रकार से, ठीक है, बारह मात्राएं बन गई अब। अब यहीं से, और इन बारह मात्रा को जानने का उपाय क्या था? समाधि है या प्राणायाम है या प्रत्याहार है, क्या था? रश्मि माते हैं। बारह मात्रा को जानने का तरीका एक मात्रा सर धारणा है और नथिंग एल्स, कुछ मेंशन नहीं किया, योग तो इसमें बताया नहीं गया धारणा, ठीक है, ओके। अब इनको सर जानना है अपने को, इन सब की सीक्वेंस इंपॉर्टेंट हो जाएगी हमारे लिए, सब की सीक्वेंस। तो सब की सीक्वेंस देखें, पहली, पहली बार में क्या होती है? घोषणा होती है सर, घोषणा, ठीक है। दूसरी वी द्युन मात्रा, ठीक है। तीसरी पतंगिनी, चौथी वायु वेगनी, चौथा तत्व वायु होता है, पृथ्वी जल अग्नि वायु, उस रूप में वायु वेगनी, ठीक है। पांचवी का नाम नहीं पता, नाम नहीं पता तो नाम ध्येय ही उसका नाम है, ठीक है। छठी इंद्रियां हो जाती है, पांच ज्ञान इंद्रियां प्लस में एक मन कर देते हैं इंद्रिय, ऐसे याद रखने का तरीका है बस और कुछ नहीं। इंद्रिय। सातवीं स से शंकर होना चाहिए बट वो आठवीं में चली गई है शांकरी। अब शंकर यहां पर चले गए तो यहां पर क्या बचेगा? ब्राह्मी तो बारहवीं में चले गए तो यहां पर विष्णु बचे, वैष्णवी, ठीक है। नौ में महती, दस में धरिति, ध द से दस, द से धृति, ग्यारह नारी, बारह में ब्रह्मा, ब्राह्मी, ठीक है, ब्रह्मलोक को ले जाने वाली। घोषणा करते हैं सम्राट, चक्रवर्ती सम्राट बन जाता है, भारत का सम्राट के रूप में पैदा होगा साधक, अगर इसमें प्राण त्याग करते हुए मर गया तो सम्राट बन जाएगा। दूसरे में यक्ष, तीसरे में पतंगिनी में विद्याधर, चौथा वायुवेगिनी में गंधर्व, पांचवी नामधेया क्या आया था? तुषित, हिंदी में उषित संस्कृत में, ठीक है, चंद्रलोक से सम्मानित होता है, चंद्रलोक। इंद्री, छठी इंद्री हो जाती है इंद्र के समान पद, विष्णु में विष्णु के पद, शंकरी पशुपति रुद्र की समीपता, महती महलोक, जन धृति जनलोक, और ब्रह्मा नारी में तपलोक, और ब्राह्मी जो है ब्रह्मलोक को लेकर जाने वाली, ऐसी मात्राएं होगी। अब ये जो उत्तर दिया गया है इसको देख लेते। पतंगिनी को एक कहा इन्होंने, और घोषिणी को दो कहा, शंकरी, शांकरी को पांच कहा, ठीक है, ब्राह्मी को चार कहा, वैष्णवी को तीन कहा, ठीक है। तो ऊपर दो एक पांच तीन चार, ऐसा ही उत्तर है, और तो कुछ नहीं है। दो एक, ठीक है, क्रम बता दिया, ठीक है, दो एक पांच तीन चार। ये गड़बड़ कैसे किया आपने संगीता साहू मैम? मेरी गड़बड़ है या आप लोगों की गड़बड़ है? ये मैं गलत हूं क्या इसमें? ओके ओके, मैंने गलत लिख दिया, ठीक है, माफी चाहूंगा। पतंगिनी दो नंबर पर, पतंगिनी एक कही गई, घोषणी दो पर, वैष्णवी तीन, वैष्णवी को तीन कहा है, ब्राह्मी को चार कहा है, शांकरी को पांच कहा गया है। तो दो एक तीन पांच चार, दो एक तीन पांच चार, मेरी गलती है, क्षमा चाहूंगा मैं, ओके ठीक है। तो यहां से प्रूव होता है कि मैं भी इंसान हूं, ठीक है, और इंसान गलतियों का पुतला है, ठीक है, ओके। तो गलतियां हो सकती है बार बार, दो एक तीन पांच चार, ठीक है, आगे चलते हैं। बीइंग ए ह्यूमन गलतियां हो जाती है, आगे चलते हैं डॉक्टर शेफाली शर्मा में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन करते हैं, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। योग चूड़ामणि उपनिषद के अनुसार, हाँ नाद बिंदु उपनिषद में और आया था नाद के बारे में, नाद में कौन सी आवाज नहीं सुनाई देती? शंख और दुदुम्बी कभी सुनती ही नहीं है, ऐसा कहा गया था, ठीक है, शंख और दुदुम्बी कभी कहते साउंड नहीं सुनती होती है। आगे बात करते हैं चूड़ामणि उपनिषद। योग चूड़ामणि उपनिषद के अनुसार कौन सा अभ्यास यक्ष्मा, कुष्ठ, भगंदर, वर्धित प्लीहा, कमजोरी आदि आ जाती होती है, ठीक है, ये पूछा गया कहां पर क्या हो जाता था कमजोरी आदि, ठीक है। तो देखो फिर से यहां पर चूड़ामणि उपनिषद अगर आप पढ़ते हैं या कहीं और जगहों पर पढ़ा है, एक ही चीज के बारे में लाभ बताया गया, सबके बारे में लाभ पर चर्चा नहीं है। पद्मासन पर क्या कहते हैं, सारे रोग नाश कर देगा, ऐसी बात होती है, सर्व पाप नाश नहीं, ठीक है। पद्मासन में दृष्टि की बात करें तो हमेशा नासिका अगर आ जाता होता है। महाबंध में कोई लाभ नहीं बताया गया, महावेद में कोई चर्चा नहीं की गई, ठीक है, कोई चर्चा नहीं है। महामुद्रा यहीं पर चर्चा इसमें, महामुद्रा सिंपल डायरेक्ट उत्तर। योग चूड़ामणि पर चर्चा करते हैं एक्स्ट्रा, अब एक्स्ट्रा चर्चा चलेगी। चूड़ामणि सबसे पहले वेद, सा मैं वेद, ठीक है, सामवेद चूड़ामणि, ठीक है। इसका सूत्र यानी श्लोक संख्या कितनी होगी चूड़ामणि में, अभी चर्चा की चूड़ामणि में, ठीक है। रश्मि माते मैम आपने बता दिया था गलती से, एक दो एक, चूड़ामणि में एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस का दुगना बयालीस, ठीक है, किसमें, वाईटी में, योग तत्व में, ठीक है, वाईटी में एक सौ बयालीस, चूड़ामणि में एक सौ इक्कीस है, ठीक है, ओके डन।
योग चूड़ामणि उपनिषद में चर्चा देखें तो किसकी कॉपी लगती है? गोरक्ष संहिता की, गोरक्ष संहिता की कॉपी लगती है, ठीक है, गोरक्ष संहिता की कॉपी लगती है। गोरक्ष चूड़ा, योग चूड़ामणि को देखें, कॉन्सेप्ट लगभग वैसा ही है, चर्चा चलती है, छह चक्र आती है, दस नाड़ियों का वर्णन है इसमें, सारी चर्चा इसमें ऐसे कैसे मिलती है अपने को, ठीक है। इसी में आसन कितने बताइए? दो। चूड़ामणि है तो चय होने के कारण सर कै तो पूरा रहेगा, ठीक है, कमल आसन। पद्मासन का नाम बदला तो सर सिद्धासन का नाम सीधा रखेंगे, सिद्धासन, ठीक है, सिद्धासन का नाम एज इट इज रखेंगे, ठीक है। कौन सा योग है? षट अंग। षडांग योग आसन से लेकर समाधि तक होता होता है, ठीक है, उसके अलावा कुछ नहीं है। चक्र बताए थे, छह चक्र है, उनके स्थान आदि इन्होंने बता दिया, सब चीजें बता दी थी, ठीक है। दस नाड़ियां बताते हैं, दस नाड़ियां कौन कौन सी, सीक्वेंस इंपोर्टेंट है सर, बहुत ही ज्यादा। ईड़ा पिंगला सुषुम्ना गांधारी अस्थि जीवा, ईड़ा पिंगला सुषुम्ना गांधारी हस्ती जिह्वा, ठीक है, हस्ती जीवा। पूषा यशस्विनी, पूषा यशस्विनी, पूषा यशस्विनी, अलंबुषा कुहु, अलंबुषा कुहु और शंखिनी, ऐसा, ठीक है। ईड़ा हमेशा ही एक ही जगह पर बायां, पिंगला हमेशा दायां, सुषुम्ना हमेशा मध्य, इन तीनों में कोई दिक्कत नहीं है। गांधारी अस्थिजीवा आंख में है दोनों, ठीक है, आंख आईज में दोनों, पहले वाली लेफ्ट में है, गांधारी लेफ्ट साइड में है, हस्तिजीवा दाईं साइड में। पूषा शंखिनी, पूषा और शंखिनी, पूषा और शंखिनी दोनों कान में है, पहले वाली दाएं कान में है, ठीक है, पूषा बाएं कान में, मतलब दाएं कान में है, दक्षिण कान बोलते हैं, दक्षिण का मतलब दायां, दायां कान में है, यशस्विनी बाएं कान में है, ठीक है, कान बोले तो कर्ण। अलंबुषा ऐसे, अलंबुषा ऐसे आनंद मुख में है। कुहू शंखिनी में जनन अंगों में बताई जाती है, कुहू लिंग में, शंखिनी मूल स्थान बोले तो एक तरह से गुदा में ले लेते हैं, बट यहां पर मूल स्थान दिया गया, मूल स्थान, ठीक है, ऐसा ही शब्द है और तो कुछ नहीं है। डन। प्रश्न का उत्तर हुआ ऑप्शन नंबर एक, प्रश्न का उत्तर हो गया। हमने एक्स्ट्रा चर्चा कर ली इसमें, एक्स्ट्रा चर्चा, इसी में प्राणापान आदि पर भी चर्चा है, ठीक है। एजपा जप पर चर्चा थी योग चूड़ामणि में, एजपा जप, एजपा जप की बात करें, एजपा जप हंस मंत्र बोला गया था, है और से, है से बाहर आता है सांस, स से अंदर जाता है सांस, अंदर, ठीक है, अंदर जाता है, है और से हंस मंत्र कितनी बार चलता है दिन में? इक्कीस छह सौ, इक्कीस छह सौ बार चलता होता है। क्या है ये एजपा जप? एजपा जप की प्रशंसा की गई थी, कहते गायत्री है, मोक्षदायी है, है ना, अज्ञानियों को कहते बांधने वाली है, ऐसा कहा गया था। मन और प्राणवायु, ठीक है। अब कुंजी की सहायता से जैसे किवाड़ खुलता है, कुंजी की सहायता से किवाड़ खुलता है, वैसे ही हठपूर्वक ठीक है, योगीजन कुंडली की सहायता से क्या मोक्ष द्वार का भेदन करते होते हैं, ऐसी चर्चा आई थी, ठीक है। ब्रह्मचारी त्यागी योग प्रायण कहते हैं इनका चार साल या एक साल से अधिक समय में चारों का, ब्रह्मचारी मिताहारी त्यागी योग प्रायण, ये चार साधक, ब्रह्मचारी मिताहारी त्यागी योग प्रायण, ठीक है, इन चारों को कहते सिद्धि मिल जाती है एक वर्ष अथवा थोड़ा सा अधिक। अब वो थोड़ा सा अधिक एक्चुअल में कितना है कुछ मेंशन नहीं है कहीं पर, तो हमें एज इट इज याद रखना है कि थोड़ा सा अधिक, बस एक वर्ष अथवा उससे अधिक, ठीक है, थोड़ा सा अधिक उस टाइम में इनको सिद्धि मिल जाती होती है चार सात चार प्रकार साधकों को। पसीना जो आएगा उसको अंगों में लगा लेना, दूध घी से भोजन करना सर, ऐसी इसमें चैन हमें देखने को मिलती है। आगे इसी में सर हमें बताया गया था रज और बिंदु, रज और बिंदु, खेचरी मुद्रा का डिस्कशन करते समय रज बिंदु की बात आई थी, रज और बिंदु, बिंदु सर्वशरीर में होता है, बिंदु और रज, रज कहते हैं रवि स्थान में बताया गया है, रवि बोले तो सूर्य स्थान में, ठीक है, और बिंदु चंद्र बोले तो सोम स्थान में, सोम स्थान, ठीक है, तो वहां पर बताया गया है, ठीक है। हाँ जी प्लीज। एक इसमें और आई थी चर्चा कि योग चूड़ामणि उपनिषद में बिंदु और रज इनको क्या बोला गया, शिव शक्ति बोला, ब्रह्मा विष्णु बोला, आदि आदि क्या बोला था, ये प्रश्न है आपका, ठीक है। बिंदु और रज को बोला क्या था, शिव शक्ति बोला या ब्रह्मा आदि बोला? बिंदु को देखो ब्रह्मा बोला था, ब्रह्मा। रज को तो हमेशा शक्ति ही बोलते हैं, रज को सरस्वती कहीं नहीं बोला है, रज हमेशा शक्ति रहेगा। बिंदु और बिंदु और बिंदु को ब्रह्म और रज को शक्ति बोला था, ठीक है। कहते खेचरी मुद्रा करें तो कभी भी स्खलन नहीं होगा बिंदु का, कामनी से भी, परंतु बाय चांस कभी अगर स्खलित हो गया है ना बिंदु, तो कहते क्या उपाय है, उपाय पूछा था, बाय चांस अगर हो जाए तो उपाय क्या है, कौन सी मुद्रा, सर योनि मुद्रा, ठीक है, से वापस उठा लिया जाएगा तुरंत, ऐसे कहा गया था इसमें, ठीक है। फिर सर इसमें सृष्टि उत्पत्ति के क्रम पर बताते हैं, ओंकार से सृष्टि उत्पत्ति होती है, ओंकार से सृष्टि की उत्पत्ति कैसे होती है, ओंकार अपने आप में उसने सबसे पहले अपनी शक्ति से, ठीक है, आत्म पराशक्ति के रूप में आत्मतत्व को प्रकट किया, फिर पांच तत्व पंच महाभूत, पंच महाभूतों का क्रम माननीय गोगावट सर, पंच महाभूतों का क्रम हमेशा एक जैसा, कुछ अंतर नहीं होता। क्या क्या, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, यही रहता है, कुछ अंतर नहीं होता इसमें, ठीक है। इनके गुण सर कैसे करेंगे या इनके देवता आदि, सर पृथ्वी के हमेशा ब्रह्मा बताते हैं, ब्रह्मा, विष्णु, ठीक है, अग्नि, रुद्र वर्ड यूज किया गया, रुद्र, वायु और आकाश, ईश्वर और सदाशिव, सदाशिव, ऐसे शब्द यूज किए गए। डन, ठीक है। नेक्स्ट बातें, इनके देवता विष्णु का बताइए गुण कौन सा होगा, त्रिगुणों में से, सत्र स्तंभ में से, त्रिगुणों में से कौन सा गुण होगा विष्णु जी का?
ब्रह्मा विष्णु महेश, विष्णु जी है ना, ब्रह्मा विष्णु महेश, ब्रह्मा हमेशा उत्पत्ति करने वाले हैं। देखो लाल रंग है इनका, ठीक है, ब्रह्मा जी का लाल रंग हमेशा उत्पत्ति का प्रतीक है, और लाल का मतलब होता है रज हिंदी में, है ना, तो रजोगुण ब्रह्मा जी का प्रतीक रहेगा, हमेशा याद रखना, भूलना मत, ठीक है। उपनिषदों की सेंस में हो सकता है किसी अन्य टेक्स्ट में किसी संदर्भ में बदल जाइए, जितने भी आठों के आठों उपनिषद है वहां पर ब्रह्मा शब्द रज से ही डिनोट किया जा रहा है। ओके, विष्णु संसार को चलाते हैं सत्वगुणी, स विष्णु स, स आया सत्वगुण। रजोगुण रुद्र, रुद्र जो है वो एक तरह से कहते हैं कि शमशान का प्रतीक, विष्णु शंकर देव, शंकर जी को ना मृत्यु का प्रतीक समझते हैं। मृत्यु बोलते एक तरह से शिथिलता, ठीक है, संहार, संहार तमोगुण से संभव है सर, तो तमोगुण से ऐसा याद रखने के तरीके में, बाकी तमोगुण ये याद रखना जीवन में तमोगुण खराब नहीं है, ठीक है। हम बांट लेते हैं अपने लाभ हानि के आधार पर ना गुणों को, या हर चीज को बांट के रखते होते हैं, खराब गुणों में नहीं आता तमोगुण। तमोगुण के कारण ही हम हैं, तमोगुण ना हो तो हमारा शरीर ही नहीं रहेगा, कभी हम एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएंगे संसार में, ठीक है। तीनों गुणों का अवसर अपने अपने रूप में आवश्यक है, ठीक है, बुराई के रूप में नहीं है कोई भी गुण, ठीक है। वो वैसे व्यवहारिकता के लिए हम बोल देते हैं कि तामसिक व्यक्ति हो गया, इसका मतलब वो बुरा हो गया, ऐसा। आगे जो इसमें पहले देवता कौन से प्रकट हुए थे, चार देवता प्रकट होते, ब्रह्मा विष्णु महेश, ठीक है। ब्रह्मा को कहा गया था पैदा करने वाले, ठीक है, पैदा करने वाले, उत्पन्न करने वाले, संसार को बनाने वाले, पैदा करने वाले के रूप में, ठीक है। विष्णु जी को चलाने वाले और रुद्र को संहार करने वाले, और साथ में इंद्र आए थे। इंद्र को क्यों किया गया था? भोग के लिए, भोग करने हेतु, ठीक है, ऐसे इनको प्रकट किया गया था, ऐसे देवताओं को प्रकट किया गया था, ठीक है। आगे जागृत स्वप्न सुषुप्ति, ये चार अवस्थाएं थी जिसमें विश्व तेजस और प्राज्ञ आत्मा ये क्रमशः बताए गए थे, ठीक है, उसी के चर्चा कर लेते हैं, बहुत लंबा हो जाएगा, चलो इंपॉर्टेंट है उस पार्ट को हम कर लेते हैं, ठीक है। जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति और तुरिया, ये सेम मांडुक्य में है, सेम यहां पर है, सेम सेंस में है। जागृत हमेशा बाहर का विश्व प्रतीक होता है, स्वप्न में क्या होता है, तेजस होता है, ठीक है। सुषुप्ति में सर शांति, प्राज्ञ, ज्ञान का प्रतीक, तुर्य उससे भी ऊपर आत्म तत्व, रियल सेल्फ का प्रतीक होता आता है, ठीक है। विश्व की बात करें तो विश्व स्थूल जगत के अंतर्गत आता है, स्वप्न जो होता है एकांत का प्रतीक है, ठीक है। प्रविभुक्त यानी सूक्ष्म जगत का, प्रविभुक्त, ठीक है, ओके। और प्राज्ञ आनंद का भोक्ता, आनंद, आत्म तत्व जो है सबका साक्षी है, कहते हैं सबको देखने वाला है, ठीक है, सबको देखने वाला, ऐसा। ये सारी बातें होगी सर, इस तरीके से सारी चेतना आदि की सारी बातें चलती है ए उ मैं में। और फिर जो है ए उ मैं के ऊपर जो जितना भी सारे उपनिषदों निचोड़ा वो सब आ जाता है ए उ में।
देवता कितने आए? तीन आगे, कौन से? ब्रह्मा, विष्णु, ठीक है, और रुद्र, ठीक है। इसमें विष्णु भी कहते हैं, हरि भी कहते हैं, टेबल दोनों चीजें। त्रिगुणों में आए तो ब्रह्मा को रजोगुण बोला, विष्णु को सतोगुण से डिनोट किया, रुद्र को तमोगुण से डिनोट किया। सेम आगे चले, शरीर में आंखें जागृत अवस्था एकार में बोला, उकार में स्वपन बोला, तीसरी में मैकार में कौन सी अवस्था होगी सर? सुषुप्ति, ठीक है। ऐसे अवस्थाएं बोली गई थी, ऐसी था। इसी आधार पर जागृत आंखें रहती होती है, आंख यानी नेत्र, ठीक है। स्वपन में सर कंठ में चली जाती होती है, कहते हैं कंठ का स्थान है, और सुषुप्ति हृदय का स्थान है सर, ठीक है, हृदय का स्थान है, हृदय का स्थान है, सुषुप्ति हृदय का स्थान है। ओके डन। आगे बात करिए विराट, एकार में विराट कहा गया, कहते पुरुष को विराट, हिरण्यगर्भ उकार में हिरण्यगर्भ, और अव्याकृत मैकार में, अव्याकृत मैकार में बोला गया, ठीक है। इतनी तो बातें, और तो कुछ ही बचा ही नहीं, ठीक है, सारी बातें आ गई। अब इससे कुछ भी जोड़ करके तोड़ करके एग्जामिनर पूछे, सारी एक एक चीज हम बता देंगे सर, ठीक है। इस प्रश्न का उत्तर क्या हुआ था? महामुद्रा, ऑप्शन नंबर एक जो है राइट हो गया था। और इसमें कोई विशेष रूप से बातें देखो बहुत सारी, हाँ एक प्राणायाम आया था इसमें, योग चूड़ामणि का प्राणायाम जो है वो कैसा है? प्राणायाम, प्राणायाम पूरक, कुंभक, ठीक है, रेचक, यही क्रियाएं होती है। सबसे पहले सांस लेते हैं, फिर होल्ड करते हैं, फिर छोड़ देते होते हैं। अनुपात पूछा गया आपसे, अनुपात कितना किस तरीके का था सर, ठीक है, किस तरीके का अनुपात था? अनुपात पूरक कुंभक रेचक का अनुपात बताइए जल्दी से, कैसा दिया गया था? बारह सोलह दस का, बारह सोलह दस का ये था, ठीक है। अगर तो बारह मात्राओं वाला है अधम बोल दिया, पसीना आएगा, ठीक है। अगर वो दो गुनी वाला है, दो गुना बोला था, बारह दूनी चौबीस, सोलह दूनी बत्तीस, दस दूनी बीस, दो गुना हो जाए तो मध्यम बोला था। कंपन का प्रतीक है, कंपन। उत्तम को बोला शरीर ऊपर उठ जाता है सर, है ना, ऊपर उठना उत्तम बोला गया था। तीन गुना छत्तीस मात्राओं वाला, यानी बारह तीन छत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस और दस दूनी दस तीन तीस, ऐसे अनुपात में आ जाए तो, ठीक है, ये बोला गया था। डन है सर, बिल्कुल एक एक चीज बात ठीक है। फिर अंग आए थे सारे सारे अंगों की बात करते हैं। आसनेन रुजोहंती, रुजो, रुजो बोले तो रोगनाश, रुजोहंती रोगनाश। प्राणायामेन, प्राणायाम पातकम, पातकम, ठीक है, आसन प्राणायाम। प्रत्याहारेण मानसम विकार, विकार मानसम योगी है ना, मानसिक विकार, ठीक है। आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा।
चैतन्यम अद्भुतम, चैतन्य अद्भुत और मनोधैर्यम, मन में धैर्य, ठीक है, ये प्राप्ति होती होती है। ध्यान पर नो डिस्कशन, समाधि, मोक्षम आपनोति, मोक्ष की प्राप्ति होती है। और क्या, शुभ अशुभ कर्मों को छोड़ करके, शुभ अशुभ कर्म को छोड़ करके, शुभाशुभ कर्म को छोड़ करके, तब कहते मोक्षम आपनोति, ये बात की गई थी, ठीक है। ध्यान पर चर्चा नहीं की थी यहां पर, ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब आपके लिए नेक्स्ट चीज सर, टाइमिंग बताई गई थी सभी की, है ना, टाइमिंग आदि बता दी गई थी, गलत एक सही तरीके से करके टाइम बता दिया था इसमें कि 12 प्राणायाम से 12 गुना हो जाएगा तो एक प्रत्याहार, 12 गुना प्रत्याहार से एक धारणा, एक 12 गुना धारणा से क्या हो गया, एक ध्यान आएगा नेक्स्ट स्टेप, और 12 गुना ध्यान होने से समाधि आएगी। टाइमिंग, धारणा की टाइमिंग कितनी होती है, 5 धारणा, ठीक है, 5 घटी, सॉरी 5 घटी, ठीक है, 5 घटी बोले तो 5 नाड़ी, ओके, ठीक है। अब 5 नाड़ी या 5 घटी हो गया धारणा में। पूछा गया कि ध्यान कितना होगा, तो 12 गुना करो, 5 नाड़ी का मतलब होता है 24 गुना में 5 मिनट, ठीक है, एक नाड़ी, एक नाड़ी अथवा एक घटी इज इक्वल टू कितना होता है, 24 मिनट, 24 मिनट होता है। तो 5 नाड़ी का मतलब कितना, 24 5 120 मिनट, यानी कि 2 घंटे की तो हो गई एक धारणा, 2 आवर्स की होगी धारणा, ठीक है। 24 मिनट इज इक्वल टू एक नाड़ी बोल सकते हैं, इज इक्वल टू एक घटी बोल सकते हैं, ठीक है। अगर ये पांच, और धारणा का टाइम हमेशा हर ग्रंथ में कहते हैं कि कम से कम कितना होता है, 5 घटी का, 5 घटी बोले तो 5 गुना में 24, 120 मिनट का, ठीक है, यानी 2 घंटे, 2 एच, ठीक है। धारणा, ध्यान आता है, फिर ध्यान का टाइमिंग कितना होगा, 12 गुना इसका, ठीक है, 5 घटी है, 5 का 12 गुना, 12 5 60 घटी, ठीक है, मिनटों में लेकर के आएंगे अगर आप, ठीक है, 24 गुना में 60 कर देंगे, ठीक है, ओके, ऐसा इतनी मिनट हो जाएंगी, 900 मिनट के समथिंग कुछ जो भी होगा, ठीक है। और आपका पूरा दिन, कंप्लीट दिन, फुल डे 24 घंटे हो गए ना एक तरह से, 24 घंटे मतलब एक दिन का आपका ध्यान होता है। समाधि की बात करें तो कितना हो जाएगा सर आपका, 12 गुना, 12, एक दिन का 12 गुना, 12 दिन, ठीक है, ओके, ऐसे हो जाता था, डन है, कोई दिक्कत नहीं है। पैरामीटर्स आपको कन्वर्ट करना चाहिए, एग्जामिनर पूछेगा, डेफिनेटली पूछेगा। इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन नंबर 1। आगे चलते नेक्स्ट प्रश्न, ये रहा।
योग तत्व उपनिषद वाईटी, अगेन सेम प्रश्न, कृष्ण यजुर्वेद का, रश्मि माते मैम कितने श्लोक है इसमें? सर चूड़ामणि में हमने अभी बात की 121, 121, तो 21 दूनी बयालीस, 42, एक आगे लगा रहेगा। वाईटी में 142 श्लोक हो जाते होते टोटल, ठीक है। योग चार मंत्रालय हठराज, ठीक है, ओके। सिद्धियों के ऊपर चर्चा कर रहे हैं सीधा का सीधा, किसने किसको ज्ञान दिया? योग तत्व में ज्ञान कौन किसको दे रहा है? योग तत्व में कौन किसको ज्ञान दे रहा है? सर कोई नाम है क्या? विष्णु जी हैं। किसको देते हैं? विष्णु जी ब्रह्मा जी को उपदेश देते हैं। ब्रह्मा जी शिष्य के रूप में, ब्रह्मा शिष्य के रूप में है, विष्णु जी यहां पर गुरु की भूमिका में दिखाए गए हैं कहानी के अनुसार। चार प्रकार के योग, चार ही अवस्थाएं हैं, ठीक है, ओके। चर्चा हुई मंत्रालय हठा दी, हमने पहले से चर्चा कर ली, इस पर बहुत सारी चर्चा करते गए। प्राणायाम पर आते हैं, हठ योग के अंतर्गत अष्टांग योग पर हुए प्राणायाम पर चर्चा करते हैं। प्राणायाम कितने अनुपात वाला है यहाँ पर? सोलह, चौसठ, बत्तीस, पूरक, कुंभक, रेचक, ठीक है, ओके, सोलह, चौसठ, बत्तीस ये था। कितने टाइम करना है? चार बार कर लेना, ठीक है, प्रातः, मध्याह्न, सायं, अर्धरात्रि। कितने कुंभक? अस्सी कुंभक, कुंभक चार बार, चार टाइम, ठीक है, प्रातः, मध्य मतलब दोपहर, सायं, सायंकाल और अर्धरात्रि, ठीक है, योगियों के लिए। मात्रा बताया गया, मात्रा का परिभाषा दी इन्होंने पहली बार में, ठीक है। मात्रा एक चुटकी बजाना, ठीक है, घुटने के चारों तरफ से घुमाते हुए, न तो ज्यादा तेज गति न धीरे, ये यूज किया गया, न द्रुतम न विलंबितम, न तो तेज न थोड़ा धीरे, है ना, लेट लेट शांति से बजा लेना, ठीक है, एक चुटकी, ऐसा मेंशन किया गया। फिर कहते हैं इससे सिद्धि आदि आएगी, शरीर हल्का हो जाएगा, ठीक है, जठराग्नि आएगी, दीप, दी, शरीर लघुता, दीप्ति, जठराग्नि, ठीक है, और कृशत्वम, ये चार चीजें क्रमशः आएंगी, कहते हैं, ठीक है, क्रमशः ऐसे आएंगी। और इसी सीक्वेंस में फिर आगे कहते हैं मलमूत्र आदि अल्प हो जाएगा, ठीक है, भूचरी सिद्धि मिलेगी, भूचरी, भूचरी सिद्धि, भूचरी मतलब भूमि पर चरण करना इस रूप में कि कहीं भी आ जा सकने में सक्षम है, और भूचरी सिद्धि मतलब भू चरने वाले, भूमि पर चलने फिरने वाले जीव जंतुओं पर भी सिद्धि हासिल हो जाएगी कि उन पर भी विजय हासिल हो जाएगी, कि मतलब उनका अगर गलती से हल्का, पहली बात तो जानवरों को अहिंसा भी आ जाएगी, है ना, मारेगा ही नहीं, बाई चांस अगर वो हाथ से मार भी देगा तो वो जानवर तुरंत मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे, इतनी शक्ति आ जाएगी उसके अंदर, भूचरी इस रूप में, यानी ये भूचर नाम से वर्ड यूज कर दिया, ठीक है, श्लोक में भूचर, भूचरी सिद्धि, क्लियर, ओके, तो भूचरी नाम दे दिया। बाकी इसमें से कोई भी सिद्धि का नामकरण यहां पर नहीं मिलता है अपने को। एक फिर अवस्था आती है अपने को, घटावस्था, घटावस्था, पवनाभ्यास से आरंभ अवस्था होगी स्टार्ट, घटावस्था आएगी। घटावस्था बताओ कैसे कही गई थी, ठीक है, घटावस्था में क्या क्या मिलन होगा इसमें, प्राण अपान, ठीक है, प्राण और अपान का मिलन होगा, मन बुद्धि और जीवात्मा परमात्मा। ये तो है वाईटी योग तत्व उपनिषद का, ठीक है, योग तत्व का। अगर मैं अन्यत्र चला जाऊं, शिव संहिता, भगवान शिव के पास चले चले, तो ये बदल देते हैं एक शब्द, क्या बदल देते हैं? मन बुद्धि को बदलते हैं, क्या कहते हैं? नाद बिंदु। बाकी सब सेम रहेंगे, प्राण अपान, नाद बिंदु और जीवात्मा परमात्मा, ये तीन कर देंगे। यहां पर इन्होंने मन बुद्धि कर दिया, ये आपका एक्सेप्शन है, तो आपका क्वेश्चन है, ठीक है, एक्सेप्शन ही आपका क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा अलग हुआ, वही क्वेश्चन आता है एग्जाम की, उसके अनुसार बताओ क्या है, तो ये आपका क्वेश्चन बनता है। डन है, आगे चलते सर, चार के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपके सामने श्लोकों का ही क्वेश्चन। उपनिषद मेन मेन कितने हैं, कौन कौन से, ध्यान रखिएगा। शुरुआत करते हैं, श्वेताश्वतर है, श्वेता श्वतर, कुंडली उपनिषद है, आप उत्तर दीजिए, मैं चर्चा करता हूं। कुंडली है, चूड़ामणि है, योग तत्व उपनिषद है, त्रिशिखी है, ध्यान बिंदु है, नाद बिंदु है, योगराज है, योग राज, ये उपनिषद के क्रम है, ठीक है। इसमें कौन सा किस से संबंधित है, ये आपका प्रश्न है, ठीक है, कौन किससे संबंधित है। श्वेताश्वतर में 113 श्लोक है, ठीक है, थोड़े वाले याद रख सकते हो, जैसे 21 सबको याद हो गए। नाद बिंदु, ध्यान बिंदु, नाद बिंदु में 5 6 है, तो ध्यान बिंदु में 5 और 6 11 होते हैं, 1 6 पीछे का पीछे 0 बीच में, ठीक है, ओके। योग तत्व और चूड़ामणि एक दूसरे से मिलते हुए 121 चूड़ामणि में उसका दुगना 142, 242 नहीं 142 कहां है? योग तत्व में, ठीक है, ऐसे करके हम याद रखने। योग कुंडली की बात करें 3 अध्याय 171, त्रिशिखी में बात करें 165, ठीक है, नाद बिंदु का उल्टा है ना, 1 लिख दिया, नाद बिंदु पलट दिया, 65 कर दिया, बस सर हो गया सारे उपनिषद, ओके डन करते सर। नाद बिंदु में 5 6, ए का 2 ही हो सकता है और कुछ नहीं होगा, तो ए का 2 ये रहा सर, हो गया उत्तर, ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। योग तत्व में 142 होंगे, योग तत्व में 142, योगराज में 21 होंगे, ठीक है, और ध्यान बिंदु में 106। डन, बिल्कुल क्लियर। आगे चले नेक्स्ट प्रश्न पर, ये रहा आपके सामने प्रश्न। अब ये प्रश्न था आया आपका त्रिशिखी का, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा राइट, ठीक है, एक, अच्छा प्रश्न गलत कर दिया।
ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर जो है लास्ट वाले का ऑप्शन नंबर एक राइट रहेगा, पहला, ठीक है, okay done. Sangeeta Sahu ma'am, option number एक आपका राइट हो जाएगा, गलती से तीन पर लगा दिया था, ऑप्शन नंबर एक जो है राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 92 है, नाद बिंदु आदि उपनिषदों में श्लोक संख्या कितनी है? इसके लिए ऑप्शन नंबर एक राइट रहेगा आपका, एक। नेक्स्ट, त्रिशिखी ब्राह्मणोपनिषद में भगवान सूर्य के समकक्ष त्रिशिखी ऋषि द्वारा दिए गए प्रश्नों का सही अनुक्रम। अब ये आपका श्लोक याद है तो कर सकता है उत्तर, नहीं तो आप कितना भी इसको अंडरस्टैंड कर लीजिए कोई प्रश्न का उत्तर नहीं बनता। ये ना बुकिश प्रश्न है एक तरह से, डिट्टो बुक टू बुक करेगा आपका। बुक में अगर याद है तो आपको उत्तर दे देंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, ठीक है। त्रिशिखी ब्राह्मण कितने? शुक्ल यजुर्वेद, शुक्ल यजुर्वेद कितने हुए श्लोक? एक सौ पैंसठ, वन सिक्स फाइव, ठीक है, ओके। त्रिशिखी भगवान जाते हैं किसके पास में जाते हैं? भगवान आदित्य के पास, आदित्य लोक में जाते हैं। वहां पर जाके पूछते हैं भगवान किम देहम, किम देह, किम प्राण है, प्राण क्या है, ठीक है, किम देहम किम प्राण, किम कारणम, किम कारणम, ठीक है, किम आत्मा, किम आत्मा, ठीक है। उत्तर देते टाइम थोड़ा सा बोलते कि सब कुछ भगवान शिव रूप ही कहते जानो, और ऐसे ही कहते अगर एक और प्रश्न पूछे तद अखिलम इति, अखिल क्या है, ठीक है, किम अखिलम, ठीक है, ऐसे आगे जाकर थोड़ा प्रश्न पूछते हैं दूसरे श्लोक में, तो ये है। तो आज तो आपसे हिंदी में पूछ लिया, कल कोई श्लोक बनाएगा एग्जामिनर, श्लोक में पूछेगा, ठीक है। तो श्लोक को आपको सीक्वेंस में अरेंज करना होगा। आज आपसे देखो हिंदी में पूछा है, नेक्स्ट टाइम आपका श्लोक है ये प्रश्न पहला और दूसरा जो मंत्र या श्लोक है वहां से आपका प्रश्न है, ठीक है। तो देह यानी शरीर, ठीक है, पांच नंबर, प्राण यानी कि चार क्या है, आत्मा तीन, कारण एक, अखिल के लिए बोला लास्ट में, अखिल बोलते जगत विश्व को, तो पांच चार एक तीन दो, ये आपका राइट आंसर था, ठीक है, डन, क्लियर रश्मि माते मैम। आगे बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। ये प्रश्न एग्जामिनर ने बनाया था, एग्जामिनर का प्रश्न है ये। यहां पर देखो चूड़ामणि उपनिषद के अनुसार आपको अरेंज करना है, चूड़ामणि के अनुसार सामवेद, चूड़ामणि के श्लोक 121, 121 का दुगना 142, 142 किसमें है? 142, 121 का दुगना 242 होता है, बट अपने को उपनिषद का संख्या याद करनी है, 121 दूनी बयालीस, वाईटी योग तत्व में है, ठीक है। दस नाड़ियां यहां पर बताते हैं, दस नाड़ियां, ठीक है। दस नाड़ियों में ईड़ा, पिंगला, सुषुम्ना, तीन हमेशा याद रही, कभी भूल ही नहीं सकते। ईड़ा बाएं में, पिंगला दाएं में, सुषुम्ना मध्य देश में होती है। फिर दो, गांधारी अस्थि जीवा।
अस्थि जीवा दो का जोड़ा है। फिर दो पूषा और यशस्विनी का जोड़ा है, पूषा और यशस्विनी, ठीक है। फिर दो कुहू और शंखिनी का जोड़ा है, कुहू और शंखिनी का जोड़ा है। कुहू हमेशा जनन अंग लिंग के आसपास पाए जाते हैं, जनन अंग में पाए जाते थे। ओके डन। ऑप्शन सी का एक ही उत्तर हो सकता है सर, ठीक है। तो उत्तर इस हिसाब से दो हो गया ऑप्शन नंबर। और बात करें अलंबुसा, अलंबुसा मुख में आनंद में बताई गई है। यशस्विनी की बात की जाए, गांधारी यशस्विनी, गांधारी देखो अब यहां पर ये गड़बड़ है, थोड़ी सी एग्जामिनर ने गड़बड़ की। गांधारी जो है बाईं आंख में बताई गई है, बाईं, हस्तीजीवा दाईं आंख में बताई गई है, ये दोनों आंख के लिए। पूषा यशस्विनी कान के लिए, ठीक है, कर्ण के लिए। पूषा दाएं कान में बताई गई है, यशस्विनी बाएं कान में बताई गई है, ठीक है। इतनी ही गड़बड़ है सर इसमें। गांधारी के लिए यहां पर एग्जामिनर ने जब प्रश्न बनाया तो एग्जामिनर ने क्या किया, गांधारी को दाहिनी आंख में दे दिया गलती से। अब ये एग्जामिनर की गलत बात है, ठीक है। हालांकि हमें पता है कि ये क्या होना चाहिए, बायां। मैंने एज इट इज क्वेश्चन को उतारा है यहां पर, बायां होना चाहिए, ये मिस्टेक थी एग्जामिनर की। सेम ऐसे ही यशस्विनी के लिए दाहिना कान कर दिया, ये बायां कान होना चाहिए था, बायां, ठीक है। आप रेफरेंस के तौर पर खुद देख सकते हैं, बुक में ऐसे लिखा हुआ है, तो ये थोड़ी सी मिस्टेक थी एग्जामिनर की, एग्जामिनर की मिस्टेक थी, तो इसको थोड़ा करेक्ट कर लेंगे अगर आप क्वेश्चन पेपर को देखें। आगे चलते हैं, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। आगे चलें नेक्स्ट पर, ये रहा आपके सामने ध्यान बिंदु उपनिषद। सबसे पहला प्रश्न, जैसे उपनिषद आया, क्वेश्चन आया ध्यान बिंदु, ध्यान बिंदु में कौन किसका है उपनिषद, वेद कौन सा है सर? कृष्ण यजुर्वेद से। कृष्ण यजुर्वेद से योग उपनिषद में कौन कौन से उपनिषद है? कुंडली उपनिषद, कैसे कृष्ण? कुंडली उपनिषद। श्वेताश्वर, श्वेत है परंतु है कृष्ण, श्वेताश्वतर। वाईटी योग तत्व और ध्यान बिंदु, ये चार हैं जो कृष्ण यजुर्वेद से है आपके सिलेबस में है। इसके अलावा मुख्यों में अगर चले जाए, मुख्य उपनिषदों में, तो कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद की कठ शाखा से, तैत्तिरीय, तैत्तिरीय ये कृष्ण यजुर्वेद से है, ठीक है, ओके। कंबाइन अगर आप देखें, कंबाइन के रूप में कि शुक्ल वाले कौन से, फिर त्रिशिखी शुक्ल यजुर्वेद से, त्रिशिखी शुक्ल यजुर्वेद से है, ईसावास्य शुक्ल यजुर्वेद से है, बृहदारण्यक शुक्ल यजुर्वेद से है, ठीक है। ये आपके यजुर्वेद के सारे इकट्ठे हो गए, एक, एक जगह पर उपनिषद इकट्ठे कर दिए हमने यजुर्वेद के। तो ध्यान बिंदु में चर्चा, ध्यान पर चर्चा देखने को मिलती है। प्राणायाम के देवता षडांग योग है इसमें, ठीक है, वही आसन से लेकर के समाधि तक के गोरख संहिता वाले। <clears throat> षडांग योग किन किन ग्रंथों में है? षडांग गोरक्ष में, चूड़ामणि और ध्यान बिंदु, ठीक है, इन जगहों पर चर्चा देखने को मिलती है इन तीनों की षडांग योग की। हमसे पूछा गया प्राणायाम के देवता, प्राणायाम के देवता कहते हैं ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, क्रमशः पूरक के, कुंभक के और रेचक के क्रम से बताए गए, नंबर अनुसार सीक्वेंस में बताया गया ये, ठीक है, ये देवता बताए गए। ब्रह्मा के, ब्रह्मा जो है पूरक में, विष्णु कुंभक में, रुद्र रेचक में, क्रमशः बताए गए, ठीक है, प्राणायाम के देवता तीनों के तीनों। ओके, तो एक हो गया option number A, Vishnu C और E, A C E. Option number Shefali Sharma ma'am दूसरा हो जाएगा आपका, ठीक है, महेश नहीं कहा था उन्होंने। ध्यान बिंदु उपनिषद में ये चर्चा की गई थी। अब जो है ना ध्यान बिंदु में एक छोटी सी एक अलग बात है, एक हल्का सा ना अलग तरीके से भी कंबाइन किया उन्होंने। ध्यान बिंदु में तीन मूर्ति का ध्यान कैसे करना प्राणायाम करते समय, वो उन्होंने पलट दिया, वो कहानी थोड़ी सी अलग कर दी उन्होंने। त्रिमूर्ति ध्यान में जैसे पूरक कुंभक करते हैं, फिर, फिर रेचक करते हैं। तब इन्होंने कहा पूरक में तो आपको ध्यान करना है चतुर्भुज महाविष्णु, क्या कहा? चतुर्भुज महाविष्णु। कुंभक में ब्रह्मा जी, चतुर्मुख, चतुर्मुख ब्रह्मा जी, और रेचक में रुद्र भगवान है ही है, यानी त्रिलोचन। यहां पर संगीता साहब में त्रिलोचन वर्ड आया था, त्रिलोचन यहां आया संगीता जी, नोट करिएगा, ठीक है। त्रिलोचन शिव जिनका प्रतीक है, भगवान शिव जिनको कहा उनका। इनके रंग आदि बता दिए, अंग भी बता दिए। पूरक नाभि में चिंतन होगा, कुंभक के टाइम हृदय में चिंतन होगा, और शिव जो है ललाट मध्य, यानी त्रिलोचन तीसरे नेत्र का प्रतीक है, ललाट में चिंतन बताया। रंग आदि की चर्चा भी की इसी में चलते चलते। अतसी पुष्प के समान कहते पूरक, अतसी पीले, पीला सा फूल, फूल होता है अतसी पुष्प के समान। रक्त वर्ण या गौर वर्ण के समान ब्रह्मा जी का ध्यान, और स्फटिक यानी सफेद, हालांकि भगवान शिव को हम क्या मानते हैं, कृष्ण वर्ण में मानते हैं तमोगुणी कारण, परंतु स्फटिक वर्ण यानी कि स्फटिक मणि के सदृश श्वेत वर्ण वाला चिंतन करना, श्वेत वर्ण का। तो यहां तक हमारे 18 जून 2024 में जितने भी क्वेश्चन आए थे सबको हमने PYQ उपनिषदों को डिस्कस कर लिया है। थैंक यू टू ऑल, धन्यवाद आप सभी का, thank you so much, thank you to all.